जलंदर की लोकसभाज सीट पे आज चुनाव के नतीजे आए हैं जिस पे आम आदमी पार्टी की एदिहासिक जीत हुई है अभी तक लगबग 58,000 वोट से आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट रिंकुजी आगे चल रहे हैं थोड़ा सा गिंती और बाकी है लगबग 10,000 वोट की गिंती और बाकी है ये बिलकुल अनप्रेसिडेंटेड जीत है और इस पॉइंट वे से देखें कि ये कॉंग्रेस का गड़ रहा है पिछले 60 साल में से 50 साल यहां पे कॉंग्रेस जीती रही है तो उस गड़ के अंदर सेंध मार के आम आदमी पार्टी जीती है पिछले साल हमारी सरकार बनी थी पंजाब के अंदर एक साल बाद के बाद ये चुनाव हुआ किसी भी नई सरकार के लिए पहला साल बहुत कठिन साल होता है बहुत कठिन क्योंकि पुरानी सरकार ने जितने भी गलत काम किये थे पुरानी सरकारों ने वो हमने एक तरह से लीगेसी की तरह हमने इनहरिट किये थे और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी उन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते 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 पंजाब की आम आदमी पार्टी के भगवंतमान सरकार ने एक अपने लिए इतना पॉजिटिव वाताव and create कि जितने काम की है हम तो केवल काम की राजनीती करते हैं ना हम धर्म की राजनीती करते हैं ना हम जात की राजनीती केवल काम हमारे कामों के बेसिस पर हम वोट मांगते हैं लोगों से तो एक तरह ऐसे पंजाब की जनता ने जलंदर की जनता ने और जलंदर का जो ही नतीज काम कर रहे हो इसी तरह से करते रहो हम आपके साथ हैं यह बहुत बड़ा मेसेज है तो जलंदर की जनता को मैं बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं पंजाब की जनता का मैं बहुत दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं बधाई देना चाहता हूं इसके लिए